सूपरभात प्यारे बच्चों, हिंदी की कक्षा में आप सब का स्वाधित है। हम कर रहे हैं उक की मात्रा और आज हम उक की मात्रा का अभ्यास कारी करेंगे। और अभ्यास कार्य हम हिंदी की पुस्तक पर करेंगे। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम उ की मात्रा की शब्दों का उच्चारन करेंगे यहां पर शब्द और मात्राइं दी गई हैं और अब हम इनको जोड़कर पढ़ने का प्रयास करेंगे क उ र स ई कुरसी कु र सी कुरसी म उ र ग की मु र गी मुर्गी ग उ ल आ ब गु ला ब गुलाब धन उ श धनु श धनुश क च उ अ आ कच्छु आ कच्छु आ ग उ र इ य आ गु रिया गुडिया फ उ त ब आ ल फु त बा ल फुट बाल जिस भी अक्षर के साथ मात्रा लगी होती है आपको उसको मात्रा के साथ ही पढ़ना है ठीक है बच्चो तो चलिए आगे बढ़ते हैं अभ्यासकारे की तरफ पहला है सही जगह पर उ की मात्रा लगाओ हमें यहाँ पर चित्र दिये गए है अब हमें इनकी नाम में सही जगह पर उ की मात्रा लगाने है और शब्दों को पूरा करना है यह किसका चित्र है बच्चो यह है धनुश और यहाँ पर हमें शब्द दिया है धनश शब्द को बार-बार दोहराएंगे धनुष धनुष तो उख की मात्रा कौण सी अक्षर के साथ द न न के साथ तो हम यहां पर लगाएंगे उख की मात्रा और यह बन गया धनुश धनुष अगला है कच्छुवा लेकिन अब हमें मात्रा कैसी पता चलेगी कि कौन सी अक्षर के साथ आएगी इसके लिए आपको उस ग के साथ तो ये बन गया गुलाब गुलाब अगला है हमारे पास मुकुट मुकुट फिर से बोली एक बार बच्चो मुकुट तो मात्रा दो अक्षर के साथ आ रही है मुकुट ठीक है बच्चो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रशन की तरफ दूसरी नंबर पर है वर्नों को मिला कर लिखो तो ये हम अपने पिछली कक्षा में कर चुकी है अब हम करेंगे चित्र के नाम पर गोला लगाओ यहां पर चार चित्र दिये हैं और हर चित्र के आगे तीन तीन शब्द है और हमें चित्र को पहचानना है और उसके नाम को ढूणना है और फिर उस पर गोला लगाना है ठीक है बच्चो तो चलिए शुरू करते हैं ये किसका चित्र है? गुडिया तो चलिए गुडिया को डूनते हैं पहला है ब, टू, आ, बटुआ, क, छू, आ, कच्छुआ, गु, डी, या तो ये रहा हमारा शब्द, इसको हम कर देंगे गोला अगला है हमारा बुल-बुल गु, ल, गु, ल, गुल-गुल बु, ल, बु, ल, बुल-बुल तो हमारा शब्द हमें मिल गया अब हम इसको कर देंगे गोला लेकिन हम अगला भी पढ़ लेते हैं चू ल भू ल चुलबुल चीक है? अगला है आप बताओ बच्चो ये कौन सा चित्र है? मुरगी मुरगी तो हमें मिल गया और हमने इसको कर लिया गोला और अगला भी पढ़ लेते हैं कू र सी सुराही चीक है? तो अगला है हमारे पास football और अगला है football का तो अब हम football को कर देंगे गोला और हमारा आखरी है प्रश्न चित्र देखकर नाम पूरा करो तो अभी हमें फिर से यहाँ पर चित्र दिये हैं और इनके नाम को हमें पूरा करना है पहला चित्र है चुहिया यहाँ पे है हिया तो हमें यहाँ पर इसको पूरा करना है तो चलिए बिच्चों इसके नाम को एक बार दोहराते हैं चुहिया तो यहाँ पे आएगा चु और अब देखिए यह पूरा हो चुका है चुहिया आगे है बुडिया तो यहाँ पे है रिया तो हम क्या लगाएंगे यहाँ पे बू तो हमारा शब्द यहाँ पर पूरा हो गया बू, रिया, बुडिया आगे है कुर्ता तो क्या आएगा कु र, त, कुर्ता और आखिर में है सु, राही तो यहाँ पे आएगा सु इसी के साथ उ की मात्रा का अभ्यासकारे पूरा होता है, मिलते हैं हिंदी की अगली कक्षा में. धन्यवाद बच्चों, आपका दिन शुब हो.